Hello friends, welcome to Surti designer. Friends, आज के इस वीडियो में हम designer blouse बनाएंगे और इसे हम प्रिंसेस कट बेल्ट वाला blouse बनाएंगे और 34 साइज़ का बनाएंगे। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग ली है 80 सेंटीमीटर और जो Main Fabric है वो लिया है हमने 1 मीटर और 1.25 मीटर। इसकी जो कटिंग है वो पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। तो स्क्रीन पर जो मेज़रमेंट दिखेगा आपको वही लेते हुए हमें इसकी मार्किंग करनी है। तो सबसे पहले इसकी जो मार्किंग है वो हमें लाइनिंग पर करनी है। तो जो blouse है उसकी टोटल लेंथ रखनी है हमें साढ़े तेरह इंच की। तो हमें यहाँ पे डेढ़ इंच प्लस कर लेना है मार्जिन का। तो हमें यहाँ पर पंद्रह इंच ले लेना है। तो पंद्रह इंच पर हम मार्किंग करेंगे और इसे हम बोट नेक के अकॉर्डिंग बनाएंगे। अगर आप चाहें तो इसे डीप नेक के अकॉर्डिंग भी बना सकते हैं। शोल्डर लेना है हमें सेवन इंच, आर्मोल लेना है six point five inch, chest का फोर्थ पार्ट लेना है थर्टी फोर का फोर्थ पार्ट होगा eight point five inch. Front part है तो टू पॉइंट फाइव इंच plus करेंगे मार्जिन के लिए। वेस्ट है ट्वेंटी एट, उसका fourth part seven inch, two inch tucks के लिए, टू पॉइंट फाइव इंच मार्जिन के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ कर लेना है और वन इंच से आर्मोल के साइड पर गोलाई देनी है। अब यहाँ पे हमें मार्किंग कर लेनी है। तो यहाँ की जो मार्किंग है वो हम मार्किंग करेंगे यहाँ पर साढ़े बारह इंच पर और इस तरीके से लाइन को ड्रॉ कर देना है। अब यहाँ पर प्रिंसेस कट की मार्किंग करनी है। तो थ्री पॉइंट फाइव इंच पे मार्किंग करेंगे। टक्स पॉइंट लेना है टेन इंच पर, प्रिंसेस कट का शेप देना है। टक्स की जो विड्थ है वो हम टू इंच रखेंगे। इस टाइप से शेप देना है। यहाँ से हमें वन पॉइंट टू फाइव इंच पर शेप देना है बेल्ट के लिए और इन पार्ट्स को कट कर लेना है। साइड से भी थोड़ा सा ऊपर की साइड हमें मार्किंग करनी है। यहाँ पे हमें नेक की जो लेंथ है वो टोटल रख लेनी है, क्योंकि मेरे पास बहुत कमेंट आ रहे थे मैम डीप नेक का blouse बताइए आप। तो डीप नेक का इस टाइप से ही blouse मुझे उसकी पिक शेयर की गई थी, तो वही हम blouse आज बना रहे हैं। तो नेक को हमने नेक की जो विड्थ थी वो फोर इंच ले लिया और इस टाइप से वी शेप दिया है। इस पार्ट्स को हम कट करेंगे।
तो ये देखिए फ्रंट वाला पार्ट हमने कट कर लिया है। बेल्ट की जो वेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट लेना है seven inch, two point five inch plus कर लेना है मार्जिन के लिए। ये देखिए इस टाइप से बेल्ट भी कट हो गया है। और अब हम बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे तो इसके जो आई हुक है वो हमें बैक में रखने हैं। यहाँ से Fabric को इस टाइप से डबल कर लिया। अब यहाँ पर हाफ इंच की मार्किंग कर लेनी है आई हुक की पट्टी के लिए। यहाँ पर हम शोल्डर की मार्किंग करेंगे सेवन इंच पर। आर्मोल लेना है six point five inch. Chest का फोर्थ पार्ट लेना है eight point five inch. Two inch plus करेंगे मार्जिन के लिए। टोटल लेंथ ले लेनी है साढ़े चौदह इंच की। वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है seven inch. Two inch margin, one inch back tucks के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे। वन इंच से आर्मोल के साइड पर गोलाई देनी है। इन पार्ट्स को कट करना है। ये बैक पार्ट है। स्लीव्स के लिए हमें बैक आर्मोल को मेज़र करना है। हाफ इंच शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ दिया है। बाकी जो आर्मोल है वो हमें मेज़र करना है। तो ये आ रहा है नाइन इंच। तो पहले हम फ्रंट और बैक पार्ट को मेन Fabric पर कट करेंगे। तो देखिए बेल्ट को हमने यहाँ पर इस तरीके से रखा। फ्रंट पार्ट को रख लेना है पहले। ये देखिए इस टाइप से बेल्ट को कट किया। बाकी पार्ट्स भी कट कर लेना है। तो देखिए हमने इन पार्ट्स को कट किया। बैक वाले पार्ट को भी यहाँ पर रख कर कट कर लेना है।
फ्रंट और बैक पार्ट को कट कर लिया। अब हमें स्लीव्स कट करनी है। तो स्लीव्स कट करने के लिए हमने Fabric को फोर फोल्ड कर लिया है और स्लीव्स की जो टोटल लेंथ है वो हम यहाँ पर रखेंगे। तो नीचे वाला जो इसमें है हमें बेल्ट भी लगाना है, तो हमने यहाँ पर इसको 19 इंच का रखा है अपर पार्ट, वन इंच इसमें प्लस कर लिया है मार्जिन के लिए। स्ट्रेट लाइन को ड्रॉ कर लिया। आर्मोल था नाइन इंच, तो नाइन इंच पे मार्किंग की और 3.5 इंच पर स्लीव्स को डाउन करना है। इस टाइप से शेप दिया, ज़्यादा शेप नहीं देना है इसमें हमें। और इसमें हम साढ़े दस इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं, तभी ये थोड़ा सा पफी टाइप की बनेगी। और आप जो ये स्लीव्स है उसको आप ऑर्गेन्जा Fabric, net Fabric या जॉर्जेट Fabric में आप बना सकते हैं और टिश्यू Fabric में भी आप इसे बना सकते हैं। तो देखिए स्लीव्स हमने यहाँ पर इसको कट कर लिया है और अब इसका जो बेल्ट है नीचे का वो हम कट करेंगे। तो यहाँ पर हमने Fabric को फोर फोल्ड कर लिया। यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे सिक्स इंच पर, क्योंकि एट इंच हमारा राउंड है तो उसका हाफ लिया फोर इंच और टू इंच मार्जिन के लिए। अब यहाँ पर हमने इसको टोटल फाइव इंच लिया है, तो वन इंच तो हमने इसमें स्टिचिंग के लिए लिया है और फोर इंच हमने इसको लिया है। ट्वेंटी थ्री इंच की हमारी स्लीव्स बनकर कंप्लीट होगी। जो अपर पार्ट था वो हमने नाइनटीन इंच का लिया था और फोर इंच हमने ये वाला पार्ट को ले लिया, तो ट्वेंटी थ्री इंच हो गए। अब इनको हमें मैन Fabric पर भी कट कर लेना है। तो इसी टाइप से हमारे सारे जो Fabric पर हमने सभी पार्ट्स को कट कर लिया है और नेक्स्ट वीडियो में हम इनकी स्टिचिंग करेंगे। तो वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को Subscribe ज़रूर करिएगा। Thank you.